यह एक देशी बिल्ली है बिल्लियों में एक ऐसा अद्भुच्यमत्कार मिलता है जो सुंगने और परखने में माहिं होती है कि हमारा सिकार कहा है बिल्लियां सीते प्रजात्की होती है बिल्ली को हिंदू रिद्रिवाज में काली का प्रतिक माना गया है बिल्लियों को असुब कादाज्या दिया गया है जैसे हैं बिल्ली रास्ता काड़ देती है तो लोग असुब मानते हैं बिल्ली जबकि पालना भी चाहिए नहीं पालना चाहिए ये अपने विच्यारों के उपर निर्वर करता है बिल्ली पालना सांस्त्रों में असुब माना गया है या नहीं माना गया है लेकिन बड़े बुजुर्गों का मानना है कि विल्ली या असुब मानी जाती है बिल्ली अपना भोज़ चुरूरा रहा है मान समझ लिए आज से भार पेट भोज़ा करती है जबकि विल्ली या जो पाली जाती है उनको तूद के अलावा तही के अलावा रोल की सब्जी के लावा कुछ नहीं करता जैसे ये विल्ली है ये पालकु बिल्ली है लेकिन अपने मालिक से छिफ करके बाहर जंगल में गई और अपना होज़र करके वापस धर को आ रहे दिए ये विल्ली अब अपने धर को जा रही है इसलिए ये विल्ली धीरे चुपके चुपके जा रही है कि हमारा मालिक कहीं हमें देखना ले इसलिए ये ये विल्ली अपना पाल लगा के चुपके चुपके जा रही है आपनोंगे से हैं ये कि ये विल्ली अजो थीरे धीरे जंगली लुप्के होती जा रही है जब या विल्ली जंगल में सिधार करेगी, तो इसके विचार, इसके दिमाग, और इसके रहन सहन भी जंगली हो जाएगा, लोंगों के उपर विश्वाद भी कम करेगी, लोंगों के उपर हमला भी कर सकती है, या विल्ली को अब बांध कर रखा जाए तो हो सकता है कि विल्ली लोंगों के उपर हमला करके वार करेगी, रोटी साद जिना पसंद हो, यह देखो, हम आपको दिखा रहे हैं, विल्ली कर से दरवाजे से दोसे कि यह और अपने घर को जाएगी, का रहे हम आपको यह की अब दिखा रहे हैं, कि आप रहमां पसाल लोगों के जाए, करी की आपको अब आपको जाए, आपके लिए ये देखो बिल्ली अपने घर मुझा रहे हैं तरवाले के पीछे से कैसे घुस गई नहीं चलिए अब दूसरा पाड़ देखिए वह बिल्ला था यहां उसकी पत्मी बिल्ली है अब ये बिल्ली अपने सिकार के लिए देखिए ये गिलहरी को पकड़ रही है पे अब ये अपने सिकार बफू की पकड़ना जानती है और जैसे चीता पेर पर चड़ जाता है उसी परकार ये लिए पर पर चड़ती है अपना सिकार पेरों पर पिचड़ में कर लेती है देखो कैसे अपने सिकार के गार में वाई थी है ये देखो ये देखो एक मितेजी से सिकार परवार की लिए बिल्ली अपना कान 180 सेंटी मीटर तक खुमा लेती है बिल्लियों के सरीर में टोटल 230 हट्डियां होती है जबकि देखा जाए तो मानव सरीर में मात्र दो से 6 हट्डि होती है आप नहीं जानते होंगे बिल्लियों में एक अत्रित अंग होता है जो हावा के मात्यम से गंद को सुंगने में मदद करता है और बिल्लियों के पैर के पीछे भी एक मूंच होती है आप चाहे इसको ट्राइ करके देख लीजिए आपके पास पालतू बिल्ली हो तो आप देख सकते हैं बिल्लियों के समूर को कूलांडर कहा जाता है अग्वा अधर बिल्लियों के अकुल टोटल अठारह ना फूस्त हैं जिसमें अगले 5 ना खोन और पीछे वाले भग के पणजे में चार चार ना खून होते χां हो ते हैं विल्ली एक मात अस्तंधारी पाड़ी है जो मिठास का स्वाद बिल्कुल कम पतंद करती है विल्लियां दिन में मनुप्री के सामान देखती हैं और रात में उससे अच्छा देखती है विल्लियां अपने सरी की वजन से जागुना अधिक छालांग लगा सकती है विल्ली की जीव का रिसा इतना टाइट होता है कि हड़ी पर लगे विये मांस कोवा विल्ली चाट कर साफ कर सकती है तो आप समझ सकते हैं कि विल्ली क्या कर सकते हैं भाँ मिल्ली चार कर सकते हैं कर सकते हैं झाल!